Hello my beautiful souls, welcome back to my channel tarot with shivi 888। Guys, reading को स्टार्ट करने से पहले लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। गाइस, एक जनरल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो सकता है ना हो, तो आप इस रीडिंग को पॉजिटिव वे में लीजिएगा, जितना आपसे रेजोनेट हो उसको रखिए, बाकी को इग्नोर कीजिए। और गाइस, एक टाइमलेस रीडिंग है तो जब भी आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तब भी आपसे रेजोनेट करेगी। और ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइन के लिए, तो आपका जो भी ज़ोडिएक साइन हो ये रीडिंग आपसे मैच जरूर करेगी। गाइस, हम रीडिंग करेंगे जिनके बारे में आप सोच रहे हैं वह आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, जिनके बारे में आप सोच रहे हैं वह आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। ठीक है, प्लीज एंजल्स गाइड करें मेरे व्यूअर्स जिनके बारे में सोच रहे हैं वो उनके बारे में क्या सोच रहे हैं। Devil, Ace of Swords, Four of Wands, Queen of Pentacles, Five of Cups. Okay, काफी सारे कार्ड्स आ गए। Knight of Cups, Knight of Wands, Ten of Cups, Chariot. Oh my God, आज एक्शन के कार्ड्स हैं guys. Ace of Pentacles and Six of Pentacles और एम्प्रेस, एम्प्रेस भी आई हैं। ओके, हम्म, चलिए बताते हैं गाइस जिनके बारे में आप सोच रहे हैं वह आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। ठीक है, देखिए गाइस, जो भी आपके पार्टनर्स हैं जिनके बारे में भी आप सोच रहे हो, सोचकर ये रीडिंग देख रहे हो गाइस, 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 पहला कार्ड गाइस डेविल का आया है। सो मुझे ऐसा लग रहा है कि गाइस इनकी ना इस समय या तो ये आपके पार्टनर काफी ज्यादा आप पे नाराज हैं, मुझे ऐसा लगता है। ठीक है, नाराज you know कि डेविल का कार्ड निकल कर आया है। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग के जो भी पार्टनर्स हैं ना, उनको ना डेविल से मुझे ऐसा लग रहा है कि वो आपसे गुस्सा है, नाराज हैं, और कहीं ना कहीं इनका, इनको ना इस कार्ड के मुझे दो मीनिंग समझ में आ रहे हैं। एक तो ये कि ये आपसे ना शिकायतें कर रहे हो, जैसे उन्हें लग रहा हो कि यार मुझे तुम ना तुम्हारे ऊपर गुस्सा आ रहा, तुमने अगर मतलब हो सकता है ना कि कोई ऐसी बात थी जो जब इन्होंने कहा कि आप इनको साथ दे दो और आप इनने आपने उनका साथ नहीं दिया, या अगर आप लोग नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में हो तो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर्स किसी बात से लेके आपको नाराज हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। दूसरा मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोगों के पार्टनर्स को ना जबरदस्त फिजिकल अट्रैक्शन है आपकी, आपकी तरफ, तो जिनके बारे में भी आप सोच रहे हो वो फिजिकली अट्रैक्टेड हो रहे हैं काफी ज्यादा आपकी तरफ, फिजिकली अट्रैक्शन उनका बढ़ रहा है, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो डेविल के यहाँ मुझे दो मीनिंग दिखाई दिए।
ठीक है, एक तो आपके पार्टनर्स काफी ज्यादा नाराज दिखाई दे रहे हैं और नाराज में भी एक अट्रैक्शन है आपका उनकी तरफ, ठीक है। ऐसा लग रहा है उनका ना आ, मतलब ऐसे मैं कैसे बताऊं, फिजिकल अट्रैक्शन आप समझ सकते हैं, वैसा ही है, ठीक है। उसके बाद गाइज यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर्स ना काफी ज्यादा मुझे रिग्रेट में भी दिख रहा है। अब ये देखना कैसी मिक्स्ड एनर्जीज आज गाइज निकल कर आई हैं। अब मैं आपको जब बताऊंगी ना तो आप बोलोगे कि मैम ये आप क्या क्या कह रहे हो ये। अब मैं आपको बताऊंगी कि सारी मिक्स्ड एनर्जीज हैं गाइज आज की रीडिंग में। मैं एक एक करके बताती हूँ, फिर आप सुनिएगा और फिर कमेंट करिएगा। ये दिखा रहा है कि रिग्रेट है भाई, बंदे को रिग्रेट है बहुत ज्यादा, बंदा बंदी जो भी है आपका, ठीक है। इसको काफी रिग्रेट है क्योंकि इसने ना इन दो कप्स की तरफ नहीं देखा और ये ये तीन कप्स जिसको भी इसने उठाया या सेलेक्ट किया उस, उसके साथ ये खुश नहीं है। सो मुझे ऐसा लग रहा है कि जिनको भी सोचकर आप ये रीडिंग देख रहे हो ना, फाइव ऑफ कप सबसे ज्यादा सैड एनर्जी होती है टैरो रीडिंग में। सो बहुत रिग्रेट और बहुत ज्यादा सैड मुझे आपके पार्टनर्स दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। ये मुझे खुश नहीं दिखाई दे रहा है। आज आप रीडिंग देखना गाइस कैसे निकल कर आती है। दुखी देख लिया आपने, यहाँ से रिग्रेट है, यहाँ से दुख है, ठीक है। अब देखिए आगे, ठीक है। यहाँ पर गाइस आज तीन तीन ऐसे कार्ड्स निकल कर आए हैं कि आपके पार्टनर को ऐसा लग रहा है कि मैं चला जाऊंगा कै, कैसे भी ना, बस मुझे ये इंसान मिल जाए। मुझे ऐसा लगता है गाइस, मुझे बताइएगा कि ये किससे रेजोनेट कर रहा, क्योंकि मुझे कार्ड्स में तुरंत वाइब्स आने लगती हैं, मैसेजेस चैनल होने लगते हैं। सो, मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग में से काफी सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने पार्टनर्स को टोटली चेज करना बंद कर दिया है, जिन्होंने सोचा ठीक है हम कब तक आपके पीछे भागेंगे, या हम आपसे कहेंगे कि प्लीज प्लीज मान जाओ ना, प्लीज कर लो ना पैचअप, है ना। तो आप लोग में से मुझे लग रहा है कि काफी सारे लोगों ने ऐसा सोचा कि let go करते हैं, ठीक है, अगर नहीं इंसान को कब तक आप पकड़ कर रख सकते हो ना, एक लिमिट होती है किसी चीज की। सो आप लोगों ने कहा कि ठीक है, आप शांत हो गए, आपने चेस करना बंद कर दिया, आपने कहा ठीक है अगर तुम्हारी इच्छा नहीं है तो हम भी बात नहीं करेंगे। तो मुझे ऐसा लगता है कि अब आपके पार्टनर्स की जो फीलिंग है ना वो काफी मिक्स्ड हो गई। मिक्स्ड क्या हो गई कि उन्हें ऐसा लग रहा है कि यार इसको तो बहुत हमेशा ऐसा रहता होगा कि आप भागते होगे अपने पार्टनर के पीछे, आप उनके आपके पार्टनर्स को लगता है कि ये आएगा, ये आएगा, ये आएगा, ये आएगी मेरे पीछे तुरंत, ठीक है, मैं तो कैसे भी रिएक्ट कर सकता। आप लोग हो गए शांत। तो अब क्या है ना गाइस, यहाँ पर मिक्स्ड फीलिंग्स आई हैं, यहाँ पर दुख है, रिग्रेट है, यहाँ पर फिजिकल अट्रैक्शन है, नाराजगी है, ठीक है। इसके बाद गाइस यहाँ पर कप का कार्ड भी है। तो कोई कोई ना आपकी तरफ ऐसे आना चाहते हैं कि प्लीज मेरा प्यार एक्सेप्ट कर लो। अब ये है ना कि आप गए नहीं, आप गए नहीं तो ये आपकी तरफ आ रहे हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। नाइट ऑफ कप दिखा रहे हैं कि कोई आपकी तरफ आना चाहता है, ठीक है, ये प्यार भरा कप लेके, ये भी एक्शन का कार्ड है। उसके बाद गाइज यहाँ पर कोई क्लियरिटी देना चाहता है आपको, एस ऑफ सोर्ड दिखा रहा है, कोई आपके साथ न्यू बिगिनिंग करना चाहता है और आपको क्लियरिटी देना चाहता है। अगर आपके पार्टनर्स पास्ट में आपको क्लियरिटी नहीं देते थे, लटका कर रखते थे, या ऐसे रहता था इनका कि ठीक है तुम मेरे तर, एक तरफ तुम रहो, एक तरफ कोई और पर्सन भी इनके दिमाग में चल रहा। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर्स क्लियरिटी भी देना चाहते हैं। And <clears throat> ace of knight of wands सिखा रहा है गाइस कि आपके पार्टनर्स पैशनेटली आगे बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे मुझे अट्रैक्शन दिखाई दे रहा है, फायरी एनर्जी है। सो कोई फायरी एनर्जी है तो कोई बड़े पैशन के साथ आपकी तरफ आगे बढ़ने के बारे में सोच रहा, ठीक है। ऐसा भी आपके पार्टनर्स इस टाइम सोच रहे हैं। बहुत मिक्स्ड फीलिंग है, प्यार भरा कप लेकर भी आना है, बहुत अट्रैक्शन से भी आना है, क्लियरिटी भी देनी है। अब आगे देखिए, कुछ लोगों के दिमाग में गाइज ये है कि मुझे आपके साथ शादी करनी है। यहाँ पर शादी का कार्ड भी निकल कर आया, दो दो कार्ड है मैरिज कार्ड, ठीक है। कोई आपके साथ शादी के सपने देख रहा, कोई चाह रहा है कि आपके साथ घर बसे, ठीक है। कोई चाह रहा है कि आपके साथ बच्चे, आपके साथ उनकी सारी खुशियां पूरी हो। Ten of cups and four of wands एक दूसरे के ऊपर नीचे निकल कर आए। सो कहीं ना कहीं कोई शादी के सपने भी देख रहा गाइज आपके साथ, ठीक है। हम आपके लिए रीडिंग कर रहे हैं कि Jinke Baare Mein Ap Soch Rhe वह आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। तो ये सारी फीलिंग्स आपके लिए हुई ना बेसिकली। सो देखिए आप, शादी के सपने यहाँ पर हैं, रिग्रेट यहाँ पर है, दुख यहाँ पर है, प्यार यहाँ पर है, पैशन यहाँ पर है, क्लियरिटी यहाँ पर है। और देखिए क्वीन ऑफ पेंटिकल्स, आप लोग हो सकता है कि काफी अपने वर्क एरिया पर और अपने करियर पर ध्यान दे रहे हैं, हार्ड वर्क कर रहे हैं, ठीक है। सो आप लोगों ने ऐसा कहा कि चेस करना बंद कर दिया और आपने सारा अपनी एनर्जी को, you know, आपने एनर्जी इनकी देनी, इनको देना बंद कर दिया, इनकी बैटरी चार्ज करना आपने बंद कर दिया। सो कहीं ना कहीं ऐसा है कि अब आपके पार्टनर्स, आप अपने करियर पर फोकस हो गए, सो उनको आपकी एनर्जी मिल नहीं रही। सो जब आपको एनर्जी नहीं मिल रही, सो वो कहीं ना कहीं परेशान है कि यार ये क्या कर रही है अपनी लाइफ में, क्या कर रहा है। हो सकता है कि आपके पार्टनर्स को ऐसा पता हो कहीं से कि आप अपनी लाइफ में काफी अच्छा कर रहे हो, हार्डवर्क कर रहे हो, आप मनी को अर्न कर रहे हो, अबंडेंस को अट्रैक्ट कर रहे हो। सो कहीं ना क्वीन ऑफ पेंटिकल दिखा रही कि आप ना करियर में स्टेबिलिटी लाने की पूरी कोशिश कर रहे हो और इससे भी आपके पार्टनर्स का बड़ा दिमाग खराब है कि अब ये इंसान मेरी तरफ क्यों नहीं आ रहा, ठीक है। सो ऐसे भी वो आपको देख रहे हैं, आपकी एनर्जी निकल कर आई है बराबर से। चैरियट दिखा रहा है गाइस कि आप लोग लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हो सकते हो, कास्ट डिफरेंट हो, डिफरेंट हो सकती है आप दोनों की, ठीक है। और ऐसा भी हो सकता है कि आप लोग you know twin flame connection भी लग, लग रहा है मुझे, चैरियट भी है यहाँ पर and plus four of wands हो सकता है कि आप लोग डिवाइन कनेक्शन में हो, ठीक है। सो चैरियट दिखा रहे गाइस, ये भी एक्शन को दिखाता है। सो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर्स इतना बोल्ड एक्शन आपकी तरफ लेने के बारे में सोच रहे हैं। मैंने आपसे बोला था ना करियर पे माइंड डाइवर्ट करो। देखिए अगर आप इनको ऊपर नीचे ध्यान से देखें ना, ये ऊपर है ये नीचे है। अगर आप अपने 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 अपना दिमाग पूरा अपनी एनर्जीज को अपने पेंटिकल्स पे लगाया, अपने करियर पे लगाया, अपनी स्टेबिलिटी पे लगाया, खुद पर लगाया, आपके पार्टनर्स कैसे चेंज हो रहे हैं, चैरियट में चेंज हो रहे हैं सीधा। और ये जितने लोगों से ये चीज होगी गाइस, अगर आप लोग ये चीज एक बार करके देखिए मेरे कहने पर, अगर ना हो तो कहना, ठीक है, कि आप अपने करियर पर फोकस हुए और आपके पार्टनर खिंच के आपकी तरफ आ रहे हैं। तो चैरियट तक आप पलट सकते हो अपने पार्टनर्स को, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और उनका मूड बन भी रहा है, शादी का मूड बन रहा है, चैरियट का मूड बन रहा है उनका। कितनी मिक्स्ड फीलिंग्स हैं आपके पार्टनर्स की राइट now.
ये ऑफर दिखा रहा है गाइस, ये सब पेंटिकल दिखा रहा है कि आपके पार्टनर ऑफर देना चाह रहे हैं, कमिटमेंट देना चाह रहे हैं, स्टेबिलिटी देना चाह रहे हैं आपको इस कनेक्शन में, ठीक है। और देखिए गाइस, ये इनने पास्ट में कभी ना किया होगा आपके साथ, equal relationship, equal balance, six of pentacles, equal give and take कभी ना किया होगा इनने। अगर आपके साथ पास्ट में नहीं किया है तो ये ये भी देना चाह रहे हैं। सो आज, आज के कार्ड्स देखिए, रिग्रेट, दुख, शादी, चैरियट एक्शन, ऑफर, ठीक है, यहाँ पर पैशन, यहाँ पर यहाँ पर प्यार, यहाँ पर गुस्सा, यहाँ पर अट्रैक्शन, यहाँ पर क्लियरिटी और यहाँ पर इक्वल गिव एंड टेक। आज तो आपके पार्टनर्स की फीलिंग्स जो है ना वो बड़ी मिक्स्ड फीलिंग्स हैं। ये रीडिंग तो आप लोग को देखनी चाहिए। और गाइज इस, इस रीडिंग को ना लाइक, सब्सक्राइब है और कमेंट जरूर कीजिएगा। मुझे कमेंट, कमेंट देखने कितनों के साथ रेजोनेट होती है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर गाइस एम्प्रेस निकल कर आई है। सो हो सकता है कि ये हैं भाई अभी भी प्रेजेंट। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स और एम्प्रेस है, तो यहाँ पर माता जी के दर्शन कीजिए आप, ठीक है, निकल कर आई हैं माँ। सो हो सकता है कि आप लोगों में से काफी सारे लोगों के केस में अभी भी थर्ड पार्टी है, कोई थर्ड पार्टी वाइफ या माँ हो सकती है, जो भी है, ठीक है, कोई ना कोई फीमेल फिगर यहाँ प्रेजेंट है। सो ये भी है, ये भी निकल ही आया है, थर्ड पार्टी अभी भी गई नहीं है, लेकिन आपके पार्टनर्स को भाव नहीं देंगे। अब आप यहाँ पर चेंज होइए, उसको, उसको ना उसका पत्ता कट जाएगा, जो भी है वो थर्ड पार्टी चाहे कोई भी हो गाइस। आप यहाँ पर आने की कोशिश करिए अपनी पावर में, फिर इनकी पावर देखिएगा आप। जब तक आप अपनी पावर नहीं समझेंगे ये अपनी पावर नहीं समझेंगे, आप अपनी पावर समझिए ये अपनी पावर समझेंगे, है ना। और देखिए गाइस, बड़ा मजा आता है मुझे ऐसी रीडिंग करने में। <laughs> जब कार्ड ऐसे आते हैं ना तो मैं बहुत एक्साइटेड हो जाती हूँ। कितना मजेदार कार्ड्स आए हैं, सभी कुछ तो दे दिया आज के आपके पार्टनर्स ने आज की रीडिंग में, क्या नहीं है इनके मन में आपके लिए। Yin and yang, yes guys, मुझे लग रहा है ट्विन फ्लेम कनेक्शन है, बड़ा ट्विन फ्लेम कनेक्शन निकल कर आता है यहाँ पे, स्पिरिचुअल कनेक्शन, क्रिएटिविटी, आप दोनों ही बड़े क्रिएटिव दिखाई दे रहे हो मुझे, आप और आपके पार्टनर्स भी। आपके पार्टनर समझ गए शायद कनेक्शन को, सोलमेट्स भी है, सो हो सकता है आप लोग काफी सारे सोलमेट्स भी हो, ठीक है। रीपेरेंटिंग योरसेल्फ, आपके पार्टनर खुद को रीपेरेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर उन, अगर उन, आपको उनसे शिकायत है कि तुम ऐसे हो तुम वैसे हो, तो अपने आप को बदलने की भी कोशिश कर रहे हैं, यहाँ पर दिखाई दे रहा है। स्पिरिचुअल मैच्योरिटी, आप लोगों के पार्टनर्स को स्पिरिचुअल मैच्योरिटी मतलब स्पिरिचुअली आपके पार्टनर मैच्योर हो रहे हैं। अगर भगवान में, ईश्वर में नहीं मानते थे, स्पिरिचुअलिटी में नहीं मानते थे, तो मान रहे हैं अब। आपके साथ इस कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करना चाहते हैं। अब इनका मन भर गया है आपसे गुस्सा होकर, आपको नाराजगी दिखाकर। इंटीमेसी और कहीं ना कहीं सेक्सुअली अट्रैक्टेड है इस टाइम, और वर्थीनेस, वही कार्ड आ गया गाइस। आप अपनी वर्थ को पहचानिए, आपके पार्टनर आपको पहचान लेंगे, ठीक है। वर्दीनेस का कार्ड है, सो कहीं ना कहीं वो ये भी समझ रहे हैं कि क्वीन ऑफ पेंटिकल्स भी आई थी ना नीचे से, सो कहीं ना कहीं समझ रहे हैं कि आपकी वर्थ क्या है। आप ना अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को किसी के लिए भी दाव पर नहीं लगाते, चाहे फिर कोई भी हो, एक्स वाई जेड, ठीक है। प्यार है, अनकंडीशनल लव है, बट हर चीज में इक्वल गिव एंड टेक होना चाहिए, है ना गाइस।
एक चोट सिक्सटी फोर्टी कर लो, ठीक है, फिफ्टी फिफ्टी नहीं हो रहा तो सिक्सटी फोर्टी कर लो, पर ऐसा थोड़ी होता है कि टेन नाइन्टी हो जाए, है ना, कि मैं दस परसेंट तुम नब, मैं नब्बे परसेंट करूँ और तुम दस परसेंट करो कनेक्शन में। This is not done. ये कहाँ से निकल कर आया उछल के? अच्छा, इसमें फंसा रह गया था। <laughs> सो गाइज ये भी आना चाह रहा था, सिक्स ऑफ वैंड्स, विक्ट्री। आपके पार्टनर विक्ट्री देख रहे हैं। वाह, ये भी सही था। इमोशनल विड्रॉल, सो कहीं ना कहीं गाइज आप लोगों के पार्टनर माफिया मांगते हुए यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहे हैं कि आपसे माफी मांग रहे हैं, प्लीज माफ कर दो जो भी मैंने पास्ट में तुम्हारे साथ किया। फाइनेंशियली एंड मटेरियल चेंजेस आपके पार्टनर की लाइफ में, फाइनेंशियल मुझे आपके पार्टनर की लाइफ में मुझे मतलब काफी फाइनेंशियल प्रॉब्लम दिखाई दे रही। आपके पार्टनर्स हो सकता है स्टेबल ना हो। अगेन गाइस डेविल कार्ड आया है, temptation, again guys devil card आया है, यहाँ पे भी था, यहाँ पर भी है। सो, कहीं ना कहीं आज के दिन में आपके पार्टनर्स काफी ज्यादा अट्रैक्शन फील कर रहे हैं आपकी तरफ, पुल, खिंचाव, लगे रहो गाइस आप इसी तरीके से। ये कौन सा कार्ड है? अनफोल्ड हो गया। न्यू बिगनिंग चाहते हैं आपके साथ न्यू बिगनिंग करना गाइस आपके पार्टनर्स। एक और अनफोल्ड हुआ है। पेशेंस, सो पेशेंस रखिए, आपके पार्टनर्स चाहते तो है न्यू बिगनिंग करना, कब तक आ जाएंगे। हो सकता है आप लोगों को इस रीडिंग के बाद आ जाए कॉल मैसेज आपके पार्टनर की तरफ से। कौन सा आ रहा है? ये आ रहा है। सेक्रीफाइस, आपके पार्टनर्स भी काफी चीजें सेक्रीफाइस करने के लिए रेडी हो रहे हैं कि अब कैसे भी बस तुम्हें पाना है, चाहे इसके लिए कुछ भी सेक्रीफाइस करना पड़े। मूविंग ऑन, मूव ऑन करने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत अब फंस के रह लिया। हो सकता है किसी कार्मिक पार्टनर के साथ डील कर रहे हो और वहां पे उन्हें खुशी नहीं है, समझ पा रहे हैं कि आपके साथ ट्विन फ्लेम कनेक्शन है और हो सकता है किसी कार्मिक के साथ, क्योंकि एम्प्रेस आई थी ना गाइस वहां से और नीचे डेविल भी था, सो हो सकता है किसी कार्मिक पार्टनर के साथ डील कर रहे हो और अब उन्हें समझ में आ रहा है कि यार कहाँ फंस गया मैं। सो मूव ऑन करने की भी कोशिश कर रहे हैं वहां से, डार्क से लाइट की तरफ। अवेयरनेस मैनिफेस्ट करते हुए दिखाई दे रहा है गाइस आपके पार्टनर्स आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। दो कार्ड्स हैं क्या? चलो ले लेते हैं। पार्टनरशिप एंड अलायंसेस और यहाँ से है ट्रैप्ड इन फियर। सो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर्स ना पार्टनरशिप आपके साथ ही करना चाहते हैं और यहाँ पर ट्रैप्ड इन फियर की कंडीशन है। सो कुछ ना कुछ डर अभी भी आपके पार्टनर्स के मन में है, इन्होंने सबसे खुद को डिस्कनेक्ट कर रखा है इस टाइम। सो ये आपके पार्टनर्स की फीलिंग्स मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही हैं Jinke Baare Mein Ap Soch Rhe हैं, ठीक है। आपके पार्टनर्स का डरते बहुत है, ट्रैप्ड इन फियर का कार्ड काफी ज्यादा आता है।
Prosperity lies ahead. Okay, prosperity आपकी लाइफ में आने वाली है। The end of a tough cycle approaches. So आपकी लाइफ में कोई भी टफ साइकिल चल रही है तो वो खत्म हो जाएगी बहुत जल्दी। What do you need to release? So अपने आप को देखिए कि आपको क्या रिलीज करने की जरूरत है। Conclusions are within reach. So conclusions आपको मिल जाएंगे बहुत जल्दी, ठीक है। जो भी कंक्लूजन आप चाहते हो अपनी लाइफ में वो आपको मिल जाएंगे। A new romantic cycle begins. इसी पार्टनर के साथ आपकी न्यू रोमांटिक साइकिल भी स्टार्ट होगी। Show the world real you. तब तक दुनिया को दिखाइए कि आप रियलिटी में कौन हैं, आप क्या कर सकते हैं, आपकी वर्थ क्या है। Luck is on your side. इस टाइम लक आपके फेवर में है, सो जो आप करेंगे वो आपको सक्सेस मिलेगी। इस समय आपके टेस्ट चल रहे हैं। Your commitment is being tested. Meditate and contemplate. अगर एंजाइटी डिप्रेशन होता है तो मेडिटेशन करिए। Your hard work is paying off और आपका हार्डवर्क पे होगा, ठीक है। You are very close to achieving your goals and a new start is coming. So guys, यहाँ पर कार्ड्स काफी ज्यादा पॉजिटिव हैं, रीडिंग भी काफी ज्यादा पॉजिटिव है। आप लोग अपने ऊपर फोकस बनाइए जितना बना सकते हैं, क्योंकि आपका काम है खुद पर काम करना। आप सिर्फ यही कर सकते हैं, इसके अलावा आप कुछ करने जाएंगे तो कुछ नहीं होना, ठीक है। यहाँ से देखते हैं दो चार cards. I am in love with every moment I spend with you. तुम मेरा वो पल हो जिस पल का इंतजार मुझे हमेशा रहता है। You and I is the beautiful name of my world. God is never late but on time. आपके पार्टनर ये चीज़ जानते हैं कि भगवान कभी लेट नहीं करते, वो हमेशा सही समय पर सही चीज़ देते हैं। I don't need the whole world to love me, just you. नफरत करोगे तो भी आएंगे तेरे पास, क्योंकि तेरे बिना रहने की आदत नहीं है हमें। दिल की धड़कन बनकर दिल में रहोगे तुम, जब तक सांस है मेरे साथ रहोगे तुम। I want to be your last everything. ना मेरा दिल बुरा है ना उसमें कोई बुराई थी, सब नसीब का खेल है, बस किस्मत में जुदाई थी। तेरी आंखों में खो जाने को जी चाहता है, तुम मेरी जिंदगी की आखिरी मोहब्बत हो। You will never know just how beautiful you are to me. A day spent away from you is as good as not worth being alive. I don't know what else there is to say. I miss you. ठीक है तो गाइज, ये आपके मैसेजेस थे, ठीक है। अगर आपको ये रीडिंग पसंद आई तो आप इस रीडिंग को क्लेम कर सकते हैं। अगर आपको रीडिंग पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए एंड थैंक यू गाइस।